हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपके साथ सेयर करने वाला हूं पार्ट फाइफ एकाउंट्स का स्टेंड अलोन फैनेंसियल स्टेट्मेंट्स यहां पर बेसिक कॉंसेप्ट और दो-तीन अब्जेक्टिब्स इससे रिलेटेड जो मुझे मिले हैं वो लेके आपके लिए आया हूं तो वीडियो को फुल देखें और यहां पर इसकी प्रेपरेशन करें बेसिक कॉंसेप्ट क्या-क्या इसमें कवर की जाती है इस्टेंड अलोन फैनेंसियल स्टेट्मेंट में जो रेट कलर में मैंने यहां पर मार्क किया हुगा है उससे ध्यान रखना है आपको क्योंकि ज जो बाकी सीरीज में ने बनाया है आपको इसकी एकाउंट्स और लौ के मिल जाएंगे तो धिरे-दिरे में सारी चीज़े कबर करते रहूंगा जैसे जैसे एक्जाम्स आएंगे तो आपको हेल्प मिलते रहेगा तो आईए नेक्स्ट सुरू करते हैं यहां पर सो यहां फि देखते हैं सिंगल एंटिटी यानि वन कंपनी का ही मतलब सिंगल एंटिटी को कबर किया जाता है इन दे केस ऑफ ग्रूप डैट ऑफ दा होल्डिंग कंपनी बिदाउट कंसिडरी कंपनी यानि जब स्टेंड अलोन फैनेंशल स्टेट्मेंट हम बनाते हैं तो उसमें किसी सबसेडरी जॉइन बेंचर या किसी चीज का कंसिडर नहीं करते हैं जो में एंटिटी उसके बारे में ही यहां पर बात होती है नेक्स बात करें फैनेंशल पोजीशन रिफ्लेक्ट क्या क्या करते हैं यहां पर तो इस्टेंड अलोन फैनेंशल स्टेट्मेंट डू नाट रिफ्लेक्ट दा फैनेंशल कंडिशन अब इंटार ग्रूप यानि पूरी कंपनी की यह पोजीशन नहीं बताती बट ओनली दा सिंगल कंपनी हूस फैनेंशल स्टेट्मेंट अर प्रपेर तो जिसका हम फैनेंशल स्टेंड अलोन बनाते हैं यह उसी का फैनेंशल किया है वो चीज़ें यहां रिफ्लेक्ट करते हैं तो इन इस्टेंड अलोन फैनेंशल स्टेट्मेंट्स अल सबसीड़ी टर्ण जक्सन और बैलेंस आर रिपोर्टेट सच अज इंटर कंपनी सेल एंड पर्चेस और पर्चेस रिसीवेबल पेवल हम यहां पे सू करते हैं investment in subsidiaries etc हमने जो अपने subsidiary में invest किया है तो वो सारी चीज़ें इसमें आएंगी बट उनकी जो चीज़ें है sale purchase वो यहाँ पर reflect नहीं होती है reported by तो report कैसे के दौरा किया जाता stand-alone financial statements are reported by all companies सभी company को यह stand-alone financial report करना होता है then balances pertaining to individual company so जो सारे balance यहाँ पर आएंगे individual एक company के होंगे इन stand-alone financial statements the income and expenses and assets and liability balances of each individual can be identified तो यहाँ पर stand-alone होने की वाज़े से आप हर चीज़ यहाँ पर identify कर सकते हैं next यहाँ पर reporting of equity कैसे करते हैं तो stand-alone financial statements only report its shareholder interest in its balance sheet so balance sheet में यहाँ पर जो company के shareholders होते हैं उनके interest के accordingly यहाँ पर उनका reporting किया जाता है उसके बाद complexity की बात करें यहाँ पर stand-alone financial statements are less complex to prepare यहाँ जब हम holding या consolidated company की बनाते हैं यहाँ पर consolidated financial statement तो वह more complex होता है क्योंकि अगर तीन-चार joint venture हैं subsidiaries हैं उसकी तो उन सबको merge करना होता है उसमें क्या चीज़ा आएंगी नहीं आएंगी बहुत complex होता है but stand-alone बनाना बहुत easy होता है तो इससे भी objective आ सकता है कि easy है less complex more complex या moderate ऐसे करके options आ सकते हैं relevance to investor of a group तो यहाँ पर relevance क्या होता है investor group के लिए stand-alone financial statements do not reflect the financial condition of the entire group तो अभी तक के meaning में आपको पता चल गया होगा यह full company के बारे में information यहाँ पर नहीं होती है in reality for investor of a company specifically those independent on group transaction and group support the financial position of its group companies are also relevant and hence stand-alone financial statements are less relevant in such a case so अगर investor है कोई company listed है suppose उसकी stand-alone आती है तो वहाँ से आपको पूरा truth उसका जो है fair view नहीं पगा चलेगा तो आप उसको invest करने के लिए यह जादे relevant नहीं होते हैं इन सब चीजों में investment के purpose से अगर आप देखें तो relevance for tax compliance की अगर बात करें तो stand-alone financial statements are more relevant for the respective perspective of tax compliance so यह बहुत ही relevant होता है क्योंकि यह एक-एक group का बनता है तो बहुत easy होता है एक stand-alone बनाना each company is a separate taxable entity and thus its stand-alone financial statements are considered while undertaking tax compliance so stand-alone बनाना यानि suppose हर stand-alone अपना company बना रही है हर subsidiary है वो अपना बनाएगी तो वो stand-alone होती है वो अपने holding या अपने जो parent company है उसको add नहीं करती है तो काफी easy हो जाता है कि आपने अपना tax calculate किया और compliance की इसाब से pay कर दिया तो यह काफी easy होता है उसके बाद बात करें order of preparation की तो stand-alone financial statements of all group companies are prepared first सबसे पहले order में अगर आता है तो सबसे पहले stand-alone बनाया जाता है उसके बाद consolidation किया जाता है and form the basis of preparation of consolidated financial statements तो यहाँ पर इसका पुरा यह मैंने दो चीज़ें कबर कर ली यहाँ पर यही उसका करक्स है यह consolidated financial financial statement में यही चीज़ें होती है तो एक बार आप इसको जरूर अच्छे से देख लें और क्या क्या चीज़ें होती है बस आपको main point उनका ध्यान रखना है उसके बाद अगर बात करें objective type की तो यहाँ पर financial statement that summarizes company revenue and expenses each income statement correct answer है उसका उसके बाद which financial statement and it represents a summary of the asset liability and honor security of a firm तो यहाँ पर इसका correct answer हो जाएगा balance sheet next question की बात करें यहाँ पर stand alone financial statement is basically representing the financial position of the company and the performance of the company is a इसका मैंने answer नहीं बताया हुआ है थोड़ा सा आप सोचिए फिर मैं बताने वाला हूँ आपको पताया होगा जैसे उपर मैंने meaning बताया इसका answer a है single entity यहीं हम stand alone में single entity का बनाते हैं सारे इसमें include नहीं करते हैं so I hope आप कोई वीडियो अच्छा लगा हो तो like जरूर करें friends के साथ share करें next video का wait करें जल्दी ही लेके मैं आने वाला हूँ next video अगर कोई query है कोई doubt है तो आप cmpradeep731 at gmail.com पे mail कर सकते हैं मुझे thank you once again आप सब मेरे साथ ऐसे बने रहे इन सीजो के लिए मैं कोसिस करूंगा कि जितना हो सके चीजे मैं आपको awareness करते रहूं मैं teacher हूँ नहीं कि मैं चीजे को अच्छे से cover करूं बड़ मैं जितना हो सकता idea आपको दे सकता हूं बाकी आप अपने book से अपने जो भी much study material है उससे preparation करते रहें so thank you friends and best of luck for your all upcoming exams thank you